परिचय। हेलो बच्चों, मेरा नाम है सैम। मैं अपने सारे दोस्तों के साथ जू यानी चिड़ियाघर में रहता हूँ। मेरे सभी दोस्तों के साइज़ और शेप यानी आकार अलग-अलग हैं। आप हम में से दो या ज़्यादा के बीच तुलना करके ये फ़र्क बता सकते हैं। आज हम तुलना शब्द के बारे में जानेंगे। तो आइए मेरे साथ। आओ सीखें। तुलना वाले अलग-अलग शब्दों की सूची बनाना। तुलना वाले शब्दों को इस्तेमाल करके उदाहरण देना। ज़्यादा लंबा या छोटा। जब दो चीज़ें एक ही आकार की नहीं होती तो हम उनकी तुलना करते हैं। मैं उससे ज़्यादा लंबा हूँ। मैं उससे छोटा हूँ। ज़्यादा ऊँचा या छोटा कद। मैं घोड़े से ज़्यादा ऊँचा हूँ। मैं जिराफ से छोटे कद का हूँ। बड़ा या छोटा। मैं बड़ा हूँ। मैं छोटा हूँ। मोटा या पतला। मेरा तना मोटा है। मेरा तना पतला है। चोटी पर या तलहटी में। मैं पहाड़ी की चोटी पर खड़ा हूँ। मैं पहाड़ी की तलहटी में खड़ा हूँ। पर या नीचे। पक्षी पेड़ पर बैठे हैं। गिलहरियाँ पेड़ के नीचे खेल रही हैं। अंदर या बाहर। शेर गुफा के अंदर सो रहा है। चूहा गुफा के बाहर इंतज़ार कर रहा है। ऊपर या नीचे। मैं पेड़ के ऊपर उड़ रहा हूँ। मैं पानी के नीचे तैर रही हूँ। आगे या पीछे। मेरी माँ हमसे आगे तैर रही है। मेरे बच्चे मेरे पीछे तैर रहे हैं।
बीच में मैं दो जिराफों के बीच में खड़ा हूँ। हमने क्या चर्चा की? ज़्यादा लंबा या छोटा, ज़्यादा ऊँचा या छोटा, बड़ा, छोटा, मोटा, पतला, भारी, हल्का, चोटी पर, तलहटी में। ऊपर, नीचे, अंदर, बाहर, नज़दीक, दूर, आगे, पीछे, बीच में।